ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Indian Mom's Lifestyle में। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। दोस्तों, पौष मास के शुक्ल पक्ष में पड़ने वाली एकादशी को पौष पुत्रदा एकादशी और वैकुंठ एकादशी नामों से जाना जाता है। माना जाता है इस एकादशी का व्रत रखने से हजारों साल तपस्या के बराबर फल मिलता है। तो आइए जानते हैं साल 2023 में पड़ने वाली ये एकादशी कब है, व्रत कब रखा जाएगा, कब पारण किया जाएगा और एकादशी और द्वादशी तिथि कब से कब तक रहेगी, व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त कब से कब तक है, क्योंकि इस एकादशी को संतान प्राप्ति की कामना से भी रखा जाता है। तो संतान प्राप्ति के लिए कौन से खास उपाय इस दिन करने चाहिए और कौन सी सावधानियां करनी चाहिए, तो इस वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, इस साल 2023 की शुरुआत होगी पौष पुत्रदा एकादशी से, जिसका व्रत रखा जाएगा 2 जनवरी 2023 सोमवार को। इस दिन एकादशी है और व्रत के नियमों का पालन एक दिन पहले से शुरू कर दिया जाता है। तो अगले दिन तक, द्वादशी के दिन तक नियमों का पालन कर शुभ मुहूर्त में व्रत खोला जाता है। एकादशी प्रारंभ होगी रविवार शाम सात बजकर बारह मिनट से और समाप्ति है 2 जनवरी सोमवार रात आठ बजकर तेईस मिनट तक। और इस साल 2023 में अधिमास भी लग रहा है, जिसके कारण एकादशी की जो संख्या है वो 24 ना होकर 26 होगी। और इस बार सावन का महीना भी एक नहीं बल्कि पूरे 2 महीने का रहने वाला है। तो पुत्रदा एकादशी व्रत रखने से उत्तम और योग्य संतान की प्राप्ति होती है और संतान पर आया संकट भी टल जाता है। तो दोस्तों, जान लेते हैं पौष पुत्रदा एकादशी तिथि और शुभ मुहूर्त। तो 2023 में पहला व्रत पौष माह के शुक्ल पक्ष की पुत्रदा एकादशी का है। एकादशी की पूजा भगवान विष्णु को समर्पित होती है। इस दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करने पर निसंतान दंपतियों को संतान की प्राप्ति होती है। पौष माह का अंतिम एकादशी व्रत 2 जनवरी साल 2023 सोमवार को रखा जाएगा। एकादशी तिथि का प्रारंभ 1 जनवरी शाम सात बजकर बाईस मिनट से होने जा रहा है, जो 2 जनवरी शाम आठ बजकर चौबीस मिनट पर समाप्त होगा। ऐसे में उदया तिथि की मान्यता के अनुसार पुत्रदा एकादशी व्रत 2 जनवरी सोमवार को रखा जाएगा।
जबकि पौष पुत्रदा एकादशी व्रत का पारण तीन जनवरी को सुबह सात बजकर सोलह मिनट से सुबह नौ बजकर बाईस मिनट तक किया जाएगा। पौष पुत्रदा एकादशी की पूजन विधि क्या है, चलिए मैं अब आपको बता रही हूँ। हर एकादशी तिथि की तरह पौष पुत्रदा एकादशी व्रत के नियम भी दसवीं तिथि से ही प्रारंभ हो जाते हैं। ऐसे में यदि आप एकादशी का व्रत करने जा रहे हैं तो दसवीं तिथि को दूसरे पहर का भोजन करने के बाद, सूर्यास्त के बाद भोजन ना करें और दसवीं तिथि को सात्विक भोजन ही ग्रहण करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें। एकादशी तिथि को प्रातःकाल जल्दी उठें और स्नान आदि करने के पश्चात भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए व्रत का संकल्प करें। व्रत का संकल्प करने के बाद गंगा जल, तुलसी दल, तिल, फूल, पंचामृत से भगवान विष्णु नारायण की पूजा करें। इस व्रत को निर्जला यानी कि बिना जल के किया जाता है। यदि विशेष परिस्थितियों में व्रती की क्षमता नहीं है तो संध्या काल में दीपदान के पश्चात फलाहार किया जा सकता है। एकादशी के व्रत का पारण अगले दिन यानी कि द्वादशी तिथि पर किया जाता है। इस पूजा के लिए भगवान विष्णु की फोटो के सामने दिया जलाकर व्रत का संकल्प लेकर कलश स्थापना करनी चाहिए। फिर कलश को लाल वस्त्र बांधकर उसकी पूजा करें। भगवान विष्णु की प्रतिमा रखकर उसे स्नान आदि से शुद्ध करके नए वस्त्र पहनाएं। तत्पश्चात धूप दीप आदि से विधिवत भगवान श्री विष्णु की पूजा अर्चना और आरती करें तथा नैवेद्य और फलों का भोग लगाकर प्रसाद वितरण करें। श्री विष्णु को अपने सामर्थ्य के अनुसार पुष्प, ऋतु फल, नारियल, पान, सुपारी, लौंग, बेर, आंवला आदि अर्पित करें। एकादशी की रात में भजन कीर्तन करते हुए समय व्यतीत करें। पूरे दिन निराहार रहें तथा सायंकाल कथा सुनने के पश्चात फलाहार करें। पारण वाले या दूसरे दिन ब्राह्मण को भोजन तथा दान दक्षिणा देने के पश्चात ही स्वयं को पारणा करना चाहिए। एकादशी के दीपदान करने का बहुत ही महत्व होता है, अतः इस दिन दीपदान अवश्य करें। putrada Ekadashi व्रत के पुण्य प्रभाव से व्यक्ति तपस्वी तथा विद्वान होकर पुत्र आदि पाकर अपार धन संपत्ति का मालिक बनता है। putrada Ekadashi व्रत से संबंधित पौराणिक व्रत कथा के अनुसार भद्रावती नामक नगरी में सुकेतुमान नाम का एक राजा राज करता था। उसको कोई पुत्र नहीं था। उसकी स्त्री का नाम शैव्या था। वह निपूती होने के कारण सदैव चिंतित रहा करती थी।
राजा के पितर भी रो रो कर पिंड लिया करते थे और सोचा करते थे कि इसके बाद हमा, हमको कौन पिंड देगा। राजा को भाई बांधव, धन, हाथी, घोड़े, राज्य और मंत्री, इन सब में से किसी से भी संतोष नहीं होता था। वह सदैव यही विचार करता था कि मेरे मरने के बाद मुझे कौन पिंडदान करेगा। बिना पुत्र के पितरों और देवताओं का ऋण मैं कैसे चुका सकूँगा। जिस घर में पुत्र ना हो उस घर में सदैव अंधेरा ही रहता है। इसलिए पुत्र उत्पत्ति के लिए प्रयत्न करना चाहिए। जिस मनुष्य ने पुत्र का मुख देखा वह धन्य है और उसको इस लोक में यश और परलोक में शांति मिलती है, अर्थात उसके दोनों लोक सुधर जाते हैं। पूर्व जन्म के कर्म से ही इस जन्म में पुत्र, धन आदि प्राप्त होते हैं। राजा इसी प्रकार रात दिन चिंता में लगा रहता था। एक समय तो राजा ने अपने शरीर को त्याग देने का निश्चय किया, परंतु आत्मघात को महान पाप समझकर उसने ऐसा नहीं किया। एक दिन राजा ऐसा ही विचार करता हुआ अपने घोड़े पर चढ़कर वन को चल दिया और पक्षियों और वृक्षों को देखने लगा। उसने देखा कि वन में मृग, व्याघ्र, सुअर, सिंह, बंदर, सर्प आदि सब भ्रमण कर रहे हैं। हाथी अपने बच्चों और हथनियों के बीच घूम रहा है। इस वन में कहीं भी तो गीदड़ और अपने कर्कश स्वर में बोल रहे हैं तो कहीं उल्लू ध्वनि कर रहे हैं। वन के दृश्यों को देखकर राजा सोच विचार में लग गया। इसी प्रकार आधा दिन बीत गया। वह सोचने लगा कि मैंने कई यज्ञ किए, ब्राह्मणों को स्वादिष्ट भोजन से तृप्त किया, फिर भी मुझे दुख प्राप्त हुआ, क्यों? राजा प्यास के मारे अत्यंत दुखी हो गया और पानी की तलाश में इधर-उधर फिरने लगा। थोड़ी दूरी पर राजा ने एक सरोवर देखा। उस सरोवर में कमल खिले थे तथा सारस, हंस, मगरमच्छ आदि विहार कर रहे थे। उस सरोवर के चारों तरफ मुनियों के आश्रम बने हुए थे। उसी समय राजा के दाहिने अंग फड़कने लगे। राजा शुभ शगुन समझकर घोड़े से उतरकर मुनियों को दंडवत प्रणाम करके बैठ गया। राजा को देखकर मुनियों ने कहा, हे राजन, हम तुमसे अत्यंत प्रसन्न हैं, तुम्हारी क्या इच्छा है सो कहो। राजा ने पूछा, महाराज आप कौन हैं और किस लिए यहाँ आए हैं, कृपा करके बताइए। मुनि कहने लगे कि हे राजन, आज संतान देने वाली पुत्रदा एकादशी है। हम लोग विश्वदेव हैं और इस सरोवर में स्नान के लिए आए हैं। यह सुनकर राजा कहने लगा कि महाराज, मेरे भी कोई संतान नहीं है, यदि आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो एक पुत्र का वरदान दीजिए। मुनि बोले, हे राजन, आज पुत्रदा एकादशी है, आप अवश्य ही इसका व्रत करें, भगवान की कृपा से अवश्य ही आपके घर में पुत्र होगा। मुनि के वचनों को सुनकर राजा ने उसी दिन एकादशी का व्रत किया और द्वादशी को उसका पारण किया। इसके पश्चात मुनियों को प्रणाम करके अपने महल में वापस आ गए। कुछ समय बीतने के बाद रानी ने गर्भ धारण किया और नौ महीने के पश्चात उनके एक पुत्र हुआ। वह राजकुमार अत्यंत सूरवीर, यशस्वी और प्रजापालक हुआ। इस एकादशी के संबंध में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि हर मनुष्य को पुत्र की प्राप्ति के लिए पुत्रदा एकादशी का व्रत अवश्य ही करना चाहिए। जो मनुष्य इस एकादशी के महात्म को पढ़ता है और सुनता है, उसे अंत में स्वर्ग की प्राप्ति होती है तथा घर सुख संपदा और पुत्रादि से भरा पूरा होकर मनुष्य सुखमय जीवन व्यतीत करता है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद बच्चों से तुलसी में एक दिया अवश्य जलवाएं। एकादशी के दिन तुलसी जी की पूजा नहीं की जाती है, लेकिन आप दिया अवश्य जलाएं तुलसी जी के जड़ में और भगवान विष्णु के भोग में तुलसी दल जरूर रखें। इससे भगवान विष्णु बहुत ही प्रसन्न होते हैं। एकादशी के दिन तुलसी दल नहीं तोड़ा जाता है और अब की जो है उसके एक दिन पहले रविवार पड़ रहा है तो रविवार को भी तुलसी दल नहीं तोड़ा जाता है, तो इसलिए आज शाम यानी शनिवार को ही आप तुलसी दल तोड़ लें, या फिर अगर आपके पास पहले से रखा है तो आप वो भी तुलसी दल जो है भगवान विष्णु के भोग में अर्पित कर सकते हैं, क्योंकि तुलसी दल कभी भी बासी नहीं होता है। तो ये थी जानकारी पौष पुत्रदा एकादशी व्रत की पूजा विधि और व्रत की कथा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय माता की।